हेलो साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं विवेक एक बार फिर से आप सभी साथियों का आपके अपने परिवार Examपुर में हार्दिक स्वागत करता हूं। हम हैं Examपुर कलम से क्रांति। तो एक बार और आपकी स्टैटिक जीके की एक अद्भुत सी क्लास लेकर मैं आप सभी के साथ हूं। आप सभी जानते हैं कि अगर आपने चाहे टीसीएस का कोई भी पेपर पढ़ा हो, चाहे पिछली बार का आपका एनटीपीसी का, जो भी उसने एनटीपीसी के 2016 में कराए थे, या आपने एएलपी और ग्रुप डी 2019 के पेपर देखे हो, 2018-19, तो आपको समझ में आएगी आरपीएफ कांस्टेबल और एसआई कि टीसीएस किस तरीके से। आप ये भी जानते हैं कि एसएससी के भी सभी एग्जाम का ठेका <coughs> टीसीएस को मिला है, चाहे वो delhi police constable हो चाहे कोई और, ज्यादातर एग्जाम टीसीएस कराती है। और ये जो टॉपिक है जो मैंने आपको अभी पिछले 5 क्लासों में कराए और आज जो छठी क्लास है, इसमें हम प्रमुख साइंटिस्ट, बहुत महत्वपूर्ण ऐसे समझ लीजिए वैज्ञानिक, और वैज्ञानिकों ने किन-किन चीज का Invention या आविष्कार किया है, क्या किया है, आविष्कार या Invention किया है। आप ये नहीं सोच सकते कि आप क्या करते हैं, जैसे पढ़ लिया कि बताइए भाई बल्ब का आविष्कार किसने किया, जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है इसका आविष्कार। लेकिन आपको मैं बता दूं कि पिछले पेपरों में मैं आपको शो कर सकता हूं, क्वेश्चन ये भी पूछा गया था कि जो सेलो टेप होता है इसका आविष्कार किसने किया, ग्रामोफोन का आविष्कार किसने किया। क्वेश्चन ये तक पूछा गया था कि अगर आपको हल्की फुल्की चोट लग जाती है और आप उस चोट के लिए जो कुछ थोड़ा बहुत लगा लेते हो उसका आविष्कार किसने किया। तो मैं आपको बता दूं ये सारी की सारी चीजें अब आप सीख जाओगे ट्रिक के माध्यम से। तो अपनी पेन और कॉपी लेकर तैयार बैठिए, और ये किसी कॉपी वॉपी में आपको इतने सरलता से नहीं मिलेगा। इस चीज को भी आप लोग याद रखिएगा कि आप जैसे सोचें कि ये चीज आपको आसानी से मिल जाएगी। सबसे पहले मुझे बताइए कि जो पिछली 5 दिन की क्लास हुई है, हमने काफी कुछ उसमें कवर करने की कोशिश की है, उसमें से आपको कितने परसेंट चीजें दिमाग में याद हैं, हमने क्या-क्या किया है पिछले 3-5 क्लासों में, हमने कुछ वैज्ञानिक नाम याद किए जिनको आप छोड़ देते हो, और साथ साथ हमने कुछ किताबें याद की हैं। क्या याद किए? किताबें। अब मुझे आप, आप ये बताइए कि कितनी प्रतिशत चीजें अगर एबीसीडी में आपको दे दी जाए तो आप तुरंत बता दोगे। सभी लोग शेयर कर दीजिए, जितने भी आप सब लोग देख रहे हैं एक बार सभी लोग शेयर कर दीजिए। तब तक मैं चीजों को स्टार्ट कर रहा हूं, तब तक मैं चीजों को स्टार्ट कर रहा हूं। तो अगर आप रेगुलर रहते हो, रेगुलर आप रिवीजन रखते हो, तो फिर कोई इश्यू आपको नहीं आएगा। यह बताइए, इसमें मेरे अकॉर्डिंग अगर रिवीजन किया होगा तो 100% आपकी चीजें दिमाग में रह सकती हैं, रिवीजन नहीं किया होगा तो फिर कोई आपका कुछ नहीं कर सकता और ना आप अपना स्वयं कुछ कर सकते हैं। एक्सरे की खोज किसने की थी? एक्सरे किरणों की खोज किसने की थी? एक्स किरणों की खोज ये किसने की थी? आगे आ जाते हैं। रेडियो एक्टिविटी या रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? रेडियो एक्टिविटी या रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? एक्सरे की खोज किसने की थी? रेडियो एक्टिविटी या रेडियो धर्मिता की खोज किसने की थी? कि कोई पदार्थ रेडियोधर्मी होता है या नहीं होता, इनका उत्तर आप दीजिए। कोई पदार्थ रेडियोधर्मी होता है या नहीं होता? दुनिया का पहला परमाणु रिएक्टर, दुनिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर किसने बनाया था? दुनिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर ये किसने बनाया था? लगभग 200 के करीब आपको वैज्ञानिक और उनके आविष्कार याद करने। उसके बाद में एनटीपीसी वालों CBT-1 CBT-2 2 में कोई दोबारा पढ़ने की जरूरत ही नहीं रहेगी। इस तरीके से आप लोग चीजों को याद कर लीजिए, इस तरीके से आप चीजों को अच्छे से याद कर लीजिए। बहुत बेहतरीन साथी मेरे, न्यूक्लियर रिएक्टर की बात चल रही है। न्यूक्लियर रिएक्टर, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? सभी साथी शेयर कर देना भाई। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन की खोज तो आप जानते हैं रोएंटजन नाम के वैज्ञानिक थे। रोएंटजन नाम के वैज्ञानिक, जब आपका हड्डी टूट जाती है, आप एक्सरा कराने जाते हो तो हड्डी टूटने पर रोते हो ना, जन सारे के सारे लोग रोते हैं जब हड्डी टूट जाती है, एक्सरा कराते हैं। Radio activity, Henri Becquerel, Henri Becquerel नाम के व्यक्ति थे, उन्हीं के नाम पर रेडियो एक्टिविटी की एसआई यूनिट को बेकुरल रखा गया है। अब सभी जानते हैं रेडियो एक्टिव, एक्टिव माने तुम जल्दी जल्दी कोई काम करो, एक्टिवनेस दिखाओ। रेडियो एक्टिव, हेनरी बेकुरल, कैसे याद करोगे? रूरल, बेकुरल मतलब रूरल, रूरल मतलब ग्रामीण इलाकों में रेडियो ही काम करता है, रेडियो ही लोगों को एक्टिव रखता है। परमाणु reactor Enrico Fermi, Enrico Fermi, Enrico Fermi नाम के व्यक्ति ने, एनरिको फर्मी, कैसे याद करोगे भाई? न्यूक्लियर रिएक्टर जैसे नरोरा, कायगा, ककरापारा, तारापुर महाराष्ट्र, भारत में न्यूक्लियर रिएक्टर है। परमाणु से क्या बनती है? परमाणु ऊर्जा से बिजली बनती है, और परमाणु ऊर्जा से न्यूक्लियर रिएक्टर में क्या बनती है? बिजली। और बिजली से तुम तैयारी करते हो जो तुमने फार्म भरे होते हैं, तो फर्मी से याद कर लेना फार्म। अरे तुमने सबने फार्म भरे हुए हैं, फार्म भरते पे आप तैयारी करते हो, तो जो मोबाइल चार्ज होता है या जो आप लाइट में पढ़ते हो, ये बिजली इलेक्ट्रिसिटी की वजह से तो पढ़ते हो। इलेक्ट्रिसिटी परमाणु ऊर्जा से बनती है, तो वही से याद कर सकते हो फर्मी। जबकि electron J J Thomson, electron J J Thomson, electron का क्या हो जाएगा साथी मेरे? इलेक्ट्रॉन का हो जाएगा जे जे थॉमसन। सरास बिहार से कहना कि आई नहीं है पीडीएफ। इलेक्ट्रॉन का क्या हो जाएगा? जे जे थॉमसन। इलेक्ट्रॉन को याद रखिएगा, electron J J Thomson. Thomson, son का माने क्या होता है? बेटा। तो जितने भी नेता होते हैं ये अपने बेटों को ही इलेक्शन में जिताना चाहते हैं। इलेक्ट्रॉन से याद कर लेना इलेक्शन, जितने भी नेता होते हैं ये अपने सन को ही जिताना चाहते हैं। किसको जिताना चाहते हैं? अपने ही सन या बेटों को जिताना चाहते हैं। आगे आ जाते हैं आपका, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? प्रोटॉन की खोज किसने की थी? प्रोटॉन का नामकरण किसने किया था? खोज और नामकरण दोनों में अंतर है। इसी तरह न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? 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 इसी तरह दुनिया की पहली एटॉमिक थ्योरी को देने वाले कौन थे? एटॉमिक थ्योरी, परमाणु सिद्धांत, परमाणु सिद्धांत की खोज किसने की थी? परमाणु सिद्धांत की खोज किसने की थी? जब प्रोटॉन की बात आती है तो ई गोल्डस्टीन को इसका खोजकर्ता माना जाता है। सुन लीजिए, ई गोल्डस्टीन को इसका खोजकर्ता। प्रो, प्रोटॉन, आपके पास में क्या याद रखोगे? प्रोटॉन, टन गोल्ड है। कितना? आपके पास कई टन गोल्ड है, आपके पास कई टन गोल्ड है, वहां से याद कर सकते हो प्रोटॉन। नामकरण रदरफोर्ड ने किया था। नामकरण किसने? रदरफोर्ड ने। न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक। किसने की थी? James Chadwick. एटम के नाभिक की खोज किसने की थी? परमाणु के न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? परमाणु के नाभिक या न्यूक्लियस की खोज की थी। तो neutron Chadwick, James Chadwick, James Chadwick. तो चैड का मतलब हमारे गांव में होता है किसी से दुश्मनी, दुश्मनी। तो नई दुश्मनी क्यों ले रहे हो? न्यूटन, नई न्यूट्रॉन, नई दुश्मनी किसी से क्यों ले रहे हो? नई चैड किसी से क्यों ले रहे हो? Atomic theory Dalton, atomic theory John Dalton, atomic theory John Dalton. चलिए, नाभिक, नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने की थी। नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने, नाभिक की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने की थी। नाभिक परमाणु न्यूक्लियस की खोज ये किसने की थी साथी मेरे? ये रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने की थी। किसने की थी? रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने। किसने की थी नाभिक की खोज? रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने की थी परमाणु नाभिक की खोज रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने, रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने की थी भाई परमाणु नाभिक की खोज। किसकी खोज? परमाणु नाभिक की खोज रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने की थी। किसने की थी? रदरफोर्ड नाम के वैज्ञानिक ने खोज की थी। बताइए फटाफट फटाफट। चलिए बस एक सेकंड में आ जा रहा है, फिर टेंशन खत्म हो जाएगी, क्योंकि उसमें मैंने बिल्कुल नए जो आज के लिए करंट अफेयर से भी जुड़े हैं इस प्रकार के कुछ वैज्ञानिक और उनके आविष्कारक, इस प्रकार के कुछ वैज्ञानिक और उनके आविष्कारक। ने क्यों नहीं आ रहा देखना जल्दी। चलिए बहुत बेहतरीन, आगे आ जाता है आपका साथी मेरे। यहां तक किसी प्रकार की दिक्कत, यहां तक किसी प्रकार की दिक्कत, बहुत बेहतरीन। चलिए शाबाश, एक सेकंड रुक जाइए, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, चल पड़ा है, आ रहा है, इतनी जल्दी क्यों फैल रहे हो? चल पड़ा है, आ रहा है, बहुत अच्छे। चलिए अब तब तक ये बताइए, टेलीस्कोप यहां तक हो गया, कोई दिक्कत नहीं। टेलीस्कोप जिसके जरिए दूर तक की चीजें देखते हैं, टेलीस्कोप की खोज किसने की थी? टेलीस्कोप की खोज किसने की थी जिसकी वजह से दूर तक देख लेते हैं? टेलीस्कोप की खोज किसने की थी? बहुत बेहतरीन, टेलीस्कोप की खोज किसने की थी? उसके बाद में आ जाता है आपका बिल्कुल सही। टेलीस्कोप की खोज किसने की थी? शाबाश। आगे आ जाते स्टेथिस्कोप, जो डॉक्टरों के गले में होता है स्टेथिस्कोप, स्टेथिस्कोप की खोज किसने की थी? आपको यह भी बताना है कि स्टेथिस्कोप ये किस सिद्धांत पर काम करता है। जो आप डॉक्टर के पास जाते हो, आपको खांसी होती है, जो डॉक्टर होता है आपके दिल पे एक तोप सी रख देता है, तो आपको उसी को स्टेथोस्कोप कहते हैं। यह किस सिद्धांत पर कार्य करता है? स्टेथोस्कोप यह किस सिद्धांत पर कार्य करता है? भाई स्टेथोस्कोप किसी प्रिंसिपल पे तो काम करता होगा ना, किसी पर तो काम करता होगा। बिल्कुल सही, शाबाश साथी। आगे आ जाते हैं टेलीग्राफ। टेलीग्राफ इसकी किसने खोज की थी? टेलीग्राफ की खोज किसने की थी? इन तीनों का बताइए। ज्यादातर लोग गैलीलियो गैलीली को मानते हैं, लेकिन उससे भी पहले हेंस लिप्परशे नाम के एक व्यक्ति थे। कौन व्यक्ति? हेंस लिप्परशे। अब जब तुम्हारा जिससे जिससे तुम प्यार करते हो, तुम्हारी बाबू दूर से हंस रही होगी, अगर तुम्हारे पास टेलीस्कोप है तो दूर से ही हंसती हुई देख सकते हो। Hans Lippershey. स्टेथोस्कोप रेने लेनेक करके नाम था, R E N E Laennec, Rene Laennec नाम के एक वैज्ञानिक हुए, उन्होंने इसकी खोज की है। और ये रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड, या आप ये कह सकते हो इको, साउंड की जो एको होती है, प्रतिध्वनि, कि किसी सतह से टकराकर जो ध्वनि होती है वो रिफ्लेक्ट होती है, तो उसी सिद्धांत पर काम करता है। और telegraph Samuel Morse, Samuel Morse नाम के व्यक्ति हैं जिन्होंने मोर्स कोड भी बनाई। सैमुअल मोर्स नाम के व्यक्ति हैं जिन्होंने मोर्स कोड भी बनाए हैं। क्या बनाए? सबके आगे इसी के नहीं आ रहे। बेटी एक सेकंड रुक जाइएगा, एक सेकंड रुक जाइएगा। मोर्स कोड बहुत बेहतरीन, मोर्स कोड एक सेकंड बस में लगवा रहा हूं, वो शायद इसमें नहीं आ पा रहा, तो वो वाया व्हाट्सएप आएगा। एक सेकंड रुक जाइएगा, तुम लोग जाना मत, बस एक सेकंड। बहुत ही जबरदस्त मैटर है, शानदार वाला, बहुत ही अद्भुत प्रकार का मैटर है, एकदम शानदार वाला। चलिए आगे आ जाते हैं एक एक चीज को। तो सैमुअल मोर्स हो गए, पांच दस तो हमने अभी कर लिए चलते चलते, बाकियों को अब अपने करना शुरू करते हैं। चालीस से उसके बाद में टेस्ट।
मैरी एंडरसन, याद रखिएगा संयुक्त राज्य अमेरिका की मैरी एंडरसन, इन्होंने विंडशील्ड वाइपर ब्लेड, आपकी गाड़ी होती है मेरी गाड़ी, ऐसे याद करिएगा, मेरी गाड़ी के अंदर मेरा सन बैठा है, मैरी एंडरसन, तो मेरी गाड़ी के अंदर एंडरसन को क्या करना, अंदर सन बैठा है और मैं गाड़ी के शीशे साफ कर रही हूं। गाड़ी के आगे वाइपर होते हैं ना, जो धूल मिट्टी से बचाते हैं, और वाइपर जब बारिश पड़ती है तो शीशे से पानी को भी हटाते हैं, शीशे से ऐसे चलते रहते हैं इधर उधर, उन्हीं को वाइपर कहते हैं। तुम ऐसे भी याद कर सकते हो कि जो मेरी मतलब माताजी होती हैं वो अपने सन को वाइपर से पेलती हैं। आपने कभी किसी ने वाइपर से मार खाई है? तो जो वाइपर भी माता जो होती है मेरी माता मेरी, तो अपने सन को घर के अंदर बंद करके वाइपर से पेल देती हैं। आगे आ जाते जापानीज मोमो फूको एंडो, इन्होंने इंस्टेंट नूडल्स का आविष्कार किया। मामा फूको एंडो, मामा फूको एंडो, मोमो फूको एंडो भी कह सकते हो। आप जानते हो इंस्टेंट नूडल्स का अर्थ होता है जो आप मैगी खाते हो, तो मैगी एक ब्रांड है। मैगी क्या है? नेस्ले कंपनी की एक इंस्टेंट नूडल्स की ब्रांड है। जब आप उसे मुंह में रख लेते हो तो आपका मुंह फूक जाता है। जब मुंह में कोई चीज गरम गरम रखते हो तो उसे क्या कहते हैं कि मुंह फूक गया, मुंह फूक गया। तो याद रखिएगा Momofuku Ando, instant noodles, Momofuku Ando. आगे आ जाता है, आप सभी ने कैन में खाना खाया होगा। अब सभी ने जो कैनिंग मेथड होता है जिसमें किसी खाने की चीज को जैसे अचार को बाद में प्रयोग के लिए, अचार को बाद में प्रयोग के लिए कैन में बंद कर दिया जाता है। किसमें? कैन में। और इसके अंदर कई प्रकार के केमिकल वगैरह मिला दिए जाते हैं जिससे कि अचार वगैरह को गिलास बोतल या उसमें कैन, आपने अचार देखा होगा जो गाजर का अचार आता है, मिक्स अचार, वो एक कांच की बोतल में बिल्कुल अच्छे से पैक होता है। तो उस मेथड को किसने? निकोलस एपर्ट। किसने? निकोलस एपर्ट। अब जानते हो जब तुम्हारा जो अचार है वो अचार की बोतल में होगा तो तुम क्या कहोगे? निकालो इस अचार को, निकालो इस अचार को कांच की बोतल से निकालो। निकोलस एपर्ट, फूड प्रिजर्वेशन, खाने का संरक्षण करने के लिए जिससे खाने का बाद में प्रयोग किया जा सके।
उसके लिए निकोलस एपर्ट ने बनाया। आगे आ जाता है साथी मेरे, पोर्टलैंड सीमेंट, जोसेफ एस्पिन भी कह सकते हो, जोसेफ एस्पिडिन भी कह सकते हो। इन्होंने पोर्टलैंड सीमेंट बनाया, जिस सीमेंट का प्रयोग घर बनाने में, सड़क आदि बनाने में किया जाता है। एक चीज याद रखिएगा, बहुत बार पेपर में पूछा जाता है कि कौन सी चीज सबसे ज्यादा होती है, तो सत्तावन प्रतिशत के करीब कैल्शियम ऑक्साइड होती है, सत्तावन प्रतिशत के करीब, और 21 percent silicon oxide, 21 percent silicon oxide. उसके अलावा एल्यूमिनियम, आयरन और मैग्नीशियम ऑक्साइड भी होती है। सबसे ज्यादा कैल्शियम ऑक्साइड, फिर सिलिकॉन, फिर एल्यूमिनियम, फिर आयरन और मैग्नीशियम ऑक्साइड। तो याद रखिएगा, ये पोर्टलैंड सीमेंट में जो सेफ, अगर आप अपना घर अच्छे सीमेंट से बनाते हो, किससे? अच्छे सीमेंट से, तो आपका घर सेफ रहेगा। तो कैसे याद करोगे? जो सेफ, आपका घर अच्छा रहेगा, सेफ रहेगा। एस्पिडिन को आप ऐसे भी याद कर सकते हो, अच्छे दिन, अच्छे दिन। तो अगर आप अच्छा सीमेंट लेते हो तो दिन भी आपके अच्छे रहेंगे। आगे आ जाता है लियो बेकेलैंड। आपके घर में जो स्विच होते हैं, इलेक्ट्रिक के स्विच, जिसको दबा के आप ऑन ऑफ करते हो चीजों को, तो जो प्लास्टिक के स्विच होते हैं जिनसे आप ऑन ऑफ करते हो, लियो बेकेलैंड, लियो बेकलैंड नाम के व्यक्ति थे, बेल्जियम अमेरिकी। इन्होंने बेकेलाइट नाम की एक प्लास्टिक का आविष्कार किया। यह थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है। कैसी है? थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, जलने पर पिघलती नहीं है, जलने पर इसे आप पिघलाकर दूसरे रूप में नहीं ढाल सकते। तो लियो बेकलैंड, इन्हीं के नाम पर बेकेलाइट का नाम रखा गया। इलेक्ट्रिकल स्विच बनते हैं घर में, जो ऑन ऑफ करते हैं, उन स्विच को बनाने के लिए इसको जाना जाता है। Ralph H Baer, Ralph H Baer, अब सभी जानते हैं जैसे पबजी पर बैन लग गया, पबजी एक वीडियो गेम है, तो ये एक जर्मन थे जिनका मतलब एक जर्मनी में पैदा, बाद में अमेरिकी नागरिक बन गए थे, राल्फ एच बेयर। इनको वीडियो गेम का फादर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वीडियो गेम का पापा कहा जाता है, Ralph H Baer, Ralph H Baer. तब कैसे याद कर सकते हो कि जो वीडियो गेम है ये एक नशे की लत जैसा है, वीडियो गेम की लत लग जाती है। जिस प्रकार बियर एक नशा होता है, बियर की लत लग जाती है, इसी प्रकार वीडियो गेम की लत लग जाती है। तो वीडियो गेम कंसोल के निर्माता कौन थे? Ralph H Beer. आगे आ जाता है फ्रेडरिक बेंटिंग व चार्ल्स बेस्ट। ये दो व्यक्ति थे जिन्होंने सबसे पहले फ्रेडरिक बेंटिंग और चार्ल्स बेस्ट कनाडा के वैज्ञानिक थे, जिन्होंने इंसुलिन जो हमारे पेनक्रियास से निकलता है उसका कृत्रिम वर्जन शुरुआत किया। और जिस व्यक्ति की शुगर बढ़ जाती है या जिसको डायबिटीज हो जाती है ज्यादा, उसको इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं। तो जो सिंथेटिक या कृत्रिम इंसुलिन, ये बेंटिंग और बेस्ट, बेंटिंग और बेस्ट, इन दो लोगों ने कृत्रिम इंसुलिन का आविष्कार किया, यह कृत्रिम इंसुलिन को खोजा, आर्टिफिशियल। आगे आ जाता है John Bardeen, John Bardeen, Brattain और शॉकले, विलियम शॉकले। ये कितने व्यक्ति थे? तीन व्यक्ति थे, शॉकले, ब्रेटेन और जॉन बार्डिन। इन तीन व्यक्तियों ने, बार्डिन, शॉकले, शॉकले और ब्रेटेन, इन तीन व्यक्तियों ने, बार्टले और ब्रेटेन, इन तीन, बार्डिन, शॉकले और ब्रेटेन, इन तीन व्यक्तियों ने ट्रांजिस्टर का आविष्कार किया था। किसका आविष्कार? ट्रांजिस्टर। इनको ट्रांजिस्टर का सह आविष्कारक कहा जाता है। बाद में इनको फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार भी मिला था। वैक्यूम ट्यूब से हटकर ट्रांजिस्टर, तो ट्रांजिस्टर बार्डीन, शॉकले और ब्रिटेन, इन व्यक्तियों ने ट्रांजिस्टर का, ये A T and T Bell laboratory में काम कर रहे थे, वहां पर बी एस बी भी कह सकते हो, बार्डिन, शॉकले, ब्रिटेन। आगे चाहता व्लादिमीर बार्मिन। आप सभी जानते हो भारत के अधिकतर अंतरिक्ष यान जो होते हैं वो कहां से छोड़े जाते हैं? तो आप कहोगे sir Satish Dhawan space station Sriharikota से, सतीश धवन स्पेस स्टेशन हरिकोटा से छोड़े जाते हैं। इसी तो जहां से स्पेस यान छोड़े जाते हैं, अंतरिक्ष यान छोड़े जाते हैं, उस जगह को स्पेस पोर्ट कहते हैं, क्योंकि वहां पर स्पेस यान जैसे एयरपोर्ट पर हवाई जहाज खड़े रहते हैं और जो पोर्ट होती है बंदरगाह, वहां पर पानी के जहाज। इसी तरह जहां पर अंतरिक्ष यान खड़ा होता है, ऐसे रॉकेट लॉन्च कॉम्प्लेक्स, दुनिया का पहला रॉकेट लॉन्च कॉम्प्लेक्स, उसके निर्माता थे व्लादिमीर बर्मिन। व्लादिमीर बर्मिन पहला रॉकेट लॉन्च कॉम्प्लेक्स Space port Vladimir Barmin, Vladimir Barmin. तो कैसे याद करोगे? सैल्यूट व्लादिमीर, ये पहले इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन हुआ करते थे, अंतरिक्ष में चारों तरफ घूमती हुई एक प्रयोगशाला, तो मीर नाम से समझ जाना, रॉकेट लॉन्च कॉम्प्लेक्स, जैसे Hyder Ali Tipu Sultan, rocket launch Mir. John Barber, जो गैस टरबाइन होती है, gas turbine, gas turbine, gas से चलने वाली एक टरबाइन जिसमें गैस के मदद से इंजन में दबाव पैदा किया जाता है, इससे गैस से बिजली भी बना सकते हो, टरबाइन। तो जॉन बार्बर, जॉन बार्बर नाम के व्यक्ति थे यूनाइटेड किंगडम के, इन्होंने गैस टरबाइन का सिद्धांत दिया था, जबकि गैस टरबाइन का पहला पेटेंट ये फ्रैंक विट्टल के नाम आया था। गैस टरबाइन का पहला पेटेंट फ्रैंक विट्टल के नाम था, जबकि जॉन बार्बर इन्होंने गैस टरबाइन का सिद्धांत दिया था। जॉन बार्बर गैस सिद्धांत का, गैस टरबाइन का सिद्धांत। आगे आ जाते हैं, दुनिया की पहली laser light amplification by stimulated emission of radiation, light amplification by stimulated emission of radiation. Radiation मतलब जो उत्सर्जन होता है, जो प्रकाश होता है, तो विकिरण के उत्तेजित उत्सर्जन द्वारा प्रकाश को बढ़ा देना। ये ह्यूज रिसर्च लेबोरेटरी में थियोडोर एच मेमन नाम के व्यक्ति थे, थियोडोर एच मेमन। आपको याद होगा कि कोई आपके डोर, आपके दरवाजे पर लेजर लाइट मार रहा है, बहुत दूर से कोई आपके दरवाजे पर लेजर लाइट मार रहा है, बहुत दूर से कोई आपके दरवाजे पर laser light, Theodore H Maiman नाम के व्यक्ति ने लेजर का आविष्कार किया था। जबकि मेजर, लेजर में तो लाइट की एम्पलीफिकेशन होता है, जबकि मेजर में माइक्रोवेव का एम्पलीफिकेशन होता है। मेजर में माइक्रोवेव का एम्पलीफिकेशन होता है, माइक्रोवेव एम्पलीफिकेशन बाय स्टिमुलेटेड, वहां पर लाइट को बढ़ावा दिया जाता है, यहां पर माइक्रोवेव को, जो दुनिया की पहली माइक्रोवेव थी मेजर, उसको Charles H Townes, James P Gordon और हर्बर्ट जे जीगर नाम के व्यक्ति ने उन्नीस सौ तिरपन कोलंबिया विश्वविद्यालय में बनाया था। किसने?
टाउन्स, गार्डन और जिगर। तो आज कोविड 19 के समय पर जिसके अंदर जिगर होगा वही टाउन के गार्डन में जाता है, टाउन के गार्डन में जा सकता है, क्योंकि बाहर निकलने पर पाबंदी है। तो मेजर, मेजर, अन्यथा फौज का मेजर आके मार लगा जाएगा, ऐसे याद कर सकते हो। और इन्हीं में से टाउन्स, निकोलो बसेव और अलेक्जेंडर प्रोखोरोव, इन तीनों को 1964 का नोबेल पुरस्कार, टाउन्स, बसोव और अलेक्जेंडर प्रोखोरोव, इनको मेजर के लिए अंतरराष्ट्रीय नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो वहीं से याद कर सकते हो। चलिए आगे आ जाते आइजिन बोमेन, युगेन बोमान भी कह सकते हो, या आइजेन, यूजेन भी इनको कह सकते हो, युगेन बोमन। तो याद रखिएगा इन्होंने पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड, पीवीसी की पाइप आती है, पीवीसी की क्या आती है पाइप, जिनसे घर में पानी की फिटिंग होती है। तो पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी के आविष्कारक जर्मनी के युगेन बोमैन, युगेन बोमान, बोमान। आप जानते हो कि जैसे आप कहोगे आपने कहीं पर फ्लैट लिया और उस फ्लैट में किसी ने पाइप बेकार लगा दी, तो आप क्या कहोगे? अरे वो तो ठेकेदार बेईमान है, उसने पीवीसी की पाइप नहीं लगाई। बोमान से क्या याद कर लेना, अरे वो तो बेईमान है, उसने पीवीसी की पाइप नहीं लगाई। कैसा व्यक्ति है वो? बेईमान व्यक्ति है, युगेन बेईमान, पीवीसी की पाइप नहीं लगाई। आगे आ जाता है Alexander Graham Bell, Alexander Graham Bell, Alexander Graham Bell, याद रखिएगा telephone, Alexander Graham Bell, Alexander Graham Bell. अब सभी जानते हैं ग्राम, पहले गांव में क्या होते थे? लैंडलाइन टेलीफोन होते थे, उन्हीं के द्वारा बात की जाती थी। पहले ग्राम में क्या होते थे? गांव में टेलीफोन की बेल बजती थी, ट्रेन ट्रेन, बहुत ही तेज टेलीफोन की बेल बजती थी, तब सब लोग बाहर निकल के आते थे। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल, कनाडा वाला अपना कहते हैं, अमेरिका वाला अपना। आगे आ जाते हैं रथ आर बेनेरिटो, रथ आर बेनेनिटो, बेनेरिटो नाम है वैसे। इन्होंने स्थायी प्रेस, ऐसे कपड़े जो सिकुड़ते नहीं हैं, ऐसे कपड़े जो सिकुड़ते नहीं हैं, अर्थात जो कपड़े सिकुड़ते नहीं हैं ऐसे कपड़ों को स्थायी प्रेस या परमानेंट प्रेस कहा जाता है। तो इनके आविष्कार का श्रेय रूथ आर बेनेरिटो। अब सभी जानते हैं बहुत ज्यादा बन रहे हो बेनेरिटो, क्यों बन रहे हो? तुमने परमानेंट प्रेस के कपड़े पहन रखे हैं। रूट, मान लो तुम अपने बाबू के लिए तुम अपने बाबू के लिए परमानेंट प्रेस वाले कपड़े नहीं लेकर आए तो वो रूठ जाएगा। क्या हो जाएगा? रूठ जाएगा। बिना प्रेस के कपड़े ये कभी सिकुड़ते नहीं है, याद रखिएगा। रूथ आर बेनेडिटो, आपका बाबू रूठ जाएगा, फिर उसे बनाते रहना। हंस बर्गर, हंस बर्गर, देखो हमारा जो मानव का मस्तिष्क होता है ये सब कुछ बिजली से चलता है, इलेक्ट्रिसिटी न्यूरॉन से चलता है। न्यूरॉन क्या होते हैं? इलेक्ट्रिकल सिग्नल ही तो होते हैं। तो हमारे ब्रेन की गतिविधि को नापने के लिए अगर इस इलेक्ट्रिक सिग्नलों को नापने लगे तो हमारे दिमाग में गतिविधि पता चल जाएगा। इसलिए बीमार जैसे हार्ट की बीमारियों के लिए क्या लगाते हैं? ईसीजी। इसी तरह दिमाग की बीमारी के लिए क्या कराते हैं? ईईजी, इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ। जबकि किडनी की बीमारी के लिए ईसीजी, ईसीजी हार्ट और किडनी। तो जो ईईजी कराते हैं, ये पहला मानव के ऊपर ईईजी हंस बर्जर, हंस बर्जर, मानव के ऊपर पहला EEG Hans Berger, Hans Berger, EEG electroencephalography. इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? इलेक्ट्रो इंसीफेलोग्राफी। इसमें मस्तिष्क की विद्युत गतिविधि को रिकॉर्ड किया जाता है और उससे पता लगता है कौन सा दिमाग का हिस्सा काम कर रहा है, कौन सा नहीं कर रहा। जब किसी को चोट लग जाती है उसके बाद में ईईजी आदि कराना बहुत जरूरी है कि कहीं किसी व्यक्ति के दिमाग का कोई हिस्सा ज्यादा प्रभावित तो नहीं हो गया। आगे आ जाते हैं मर्सिडीज कंपनी के संस्थापक कार्ल बेंज। जो मर्सिडीज कंपनी है इसके पूरा नाम होता है मर्सिडीज बेंज, तो इन्हीं के नाम पर है कार्ल बेंज। जर्मनी के व्यक्ति थे, इन्होंने पेट्रोल चालित पहला ऑटोमोबाइल कार बनाई थी। क्या बनाई थी? कार, पेट्रोल से चलने वाली पहली कार या पेट्रोल चालित automobile, Carl Benz, Carl Benz. तो मर्सिडीज बेंज याद रखिएगा कार, और पहली पेट्रोल से चलने वाली कार। आगे आ जाते हैं एमिल बर्लाइनर, एमिल बर्लाइनर, इन्होंने disc recorded gramophone, Emil Berliner gramophone, आपको याद होगा कि ऐसा एक गोल गोल सा होता था, एक टिप्पणी सी निकलती रहती थी, उस निडल सुई को उठाकर इस घूमती हुई डिस्क के ऊपर रख दिया जाता था और गाने बजते लगते थे पुराने जमाने की धुन।
तो डिस्क रिकॉर्ड ग्रामोफोन, ये एमिल बर्लाइनर। फिर कौन सा गाना, तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है, और लाइनर लगा के आना। मतलब जब तुम ये ग्रामोफोन पे गाना सुनोगे तो तुम क्या कहोगे बाबू से, तुमसे मिलने की तमन्ना है, प्यार का इरादा है, और क्या वादा है जानम। तो याद रखिएगा, तुम साथ में ये भी कह देना कि जब मिलने आओ तो मिलने वाले गाने सुन रहे थे, ग्रामोफोन लाइनर, लाइनर लगा के आना, या आप लाइन पर हो, किसी से फोन पर मिलने की बात कर रहे हो, ए मिल लाइनर, लाइन पे हो, ऐसे भी याद कर सकते हो। टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट कलियाओ, टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट और रॉबर्ट केली you, Tim Berners Lee और रॉबर्ट केली यू, इन्होंने world wide web W W W का आविष्कार किया है। टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट केली यू, इन्होंने वर्ल्ड वाइड वेब या डब्ल्यू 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 का आविष्कार किया है। टिम बर्नर्स ली और रॉबर्ट केली यू. आगे आ जाते हैं, लेस जलो बीरो, लेस जलो बीरो हंगरी के थे। इन्होंने बॉल पॉइंट पेन, आधुनिक modern ball point pen, less जलो बीरो, लेस जलो या ले जल्लो बीरो, ले जल्लो बीरो, ये इन्होंने बॉल पॉइंट पेन का, किसका बॉल पॉइंट पेन का आविष्कार करने के लिए जाने जाते हैं, लेस जलो बीरो। याद रखिएगा, लेस जलो बीरो। आप ये कह सकते हो वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, क्योंकि तुम्हारे हाथ में कलम है। जैसे मैं तुम्हें सिखाता हूं, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, कलम से क्रांति, यही तो सिखाता हूं मैं तुम्हें। चलिए आगे आ जाते हैं। हालांकि एक चीज याद रखिएगा कि इन्होंने आविष्कार तो किया, लेकिन पहला जो पेटेंट था वो जॉन जे लाउड के नाम था। पहला पेटेंट जॉन जे लाउड के नाम, पहला पेटेंट आविष्कारक का नाम आए तो लेस जलो बीरो, और पहले पेटेंट की बात आए तो जॉन जे लाउड। आगे आ जाता है डेविड रीव्स बोग्स और रॉबर्ट मेटकाल्फ। तो ये दो व्यक्ति थे, एक डी आर बोग्स और आर एम रॉबर्ट मेटकाफ। इन्होंने ईथरनेट, एक इंटरनेट कनेक्शन कंप्यूटरों को नेटवर्क से जोड़ने के लिए, कंप्यूटर आदि को किसी नेटवर्क से जोड़ने के लिए ईथरनेट नाम की एक प्रणाली होती है। तो डेविड आर बॉक्स और Robert Metcalfe, David Reeves Boggs और रॉबर्ट मेटकाल्फ, ईथरनेट, कौन सा net? Ethernet. David Reeves Boggs और रॉबर्ट मेटकाफ, कंप्यूटर नेटवर्क प्रणाली ईथरनेट। आगे आ जाते भारत के बंगाल के जगदीश चंद्र बोस, क्रेस्कोग्राफ, क्रेस्कोग्राफ। अब मुझे बताइए कि क्रेस्कोग्राफ क्या करता है, बताइए कि क्रेस्कोग्राफ क्या करता है। आप सभी में बहुत ज्यादा दिमाग है, मुझे यह बताइए क्रेस्कोग्राफ क्या करता है। बिल्कुल सही बेटा, क्रेस्कोग्राफी होता है जो पेड़ पौधों में बढ़ोतरी होती है उसका अध्ययन। तो जो क्रेस्कोग्राफ है ये पेड़ पौधों के अध्ययन, उनके वृद्धि या ग्रोथ को मापता है कि उनकी वृद्धि या ग्रोथ कैसी है। जगदीश चंद्र बोस क्रेस्कोग्राफ, जगदीश चंद्र बोस क्रेस्कोग्राफ। आगे आ जाते हैं हर्बर्ट बोयर, किस नाम के व्यक्ति? हर्बर्ट बोयर। इन्होंने पॉल बर्ग और स्टेनले नॉर्मन कोहेन, इन दोनों के साथ मिलकर दुनिया का पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनाया था, आनुवांशिक रूप से संशोधित जीव। इन्होंने एक ऐसे जीवाणु को मॉडिफाई किया था, एक ऐसे बैक्टीरिया को बनाया था जिस पर एंटीबायोटिक का असर नहीं होता था, जिस पर एंटीबायोटिक का असर नहीं होता था। किसने? हर्बर्ट बोयर। और इसने एक नए जमाने की जीव बो दिए। ऐसे जीव बोने के लिए जाना जाता है व्यक्ति जो जेनेटिकली मॉडिफाइड है, जिनकी जीन्स में बदलाव किया गया है। पॉल बर्ग और स्टेनले नॉर्मल के साथ, स्टेनले नॉर्मन और पॉल बर्ग के साथ हर्बर्ट बोयर, इन्हें जाना जाता है पहला आनुवांशिक रूप से संशोधित जीव। आगे आ जाता है ह्यूज ब्रेडनर, जो ये समुद्र में गोताखोर होते हैं या जो स्विमर स्विमर होते हैं, जो तैराक होते हैं, ये एक विशेष प्रकार का एक विशेष प्रकार का सूट पहने रहते हैं जिससे पानी नहीं चिपकता। वेट सूट कहते हैं उसे। क्या कहते हैं? वेट सूट कहते हैं, सूखा कपड़ा, वेट सूट। तो Hughes Bradner, Hughes Bradner, Hughes Bradner, wet suit, suit पहन के ब्रेड लेने जाओ, सूट पहन के ब्रेड लेने जाओ। आगे आ जाता है फ्रांस के लुई ब्रेल। 4 जनवरी को जिनके नाम पर ब्रेल दिवस मनाया जाता है। इन्होंने ब्रेल प्रणाली और ब्रेल पद्धति से म्यूजिक कैसे सीख सकते हैं, तो जो देख नहीं सकते उन लोगों के लिए ब्रेल लेखन प्रणाली जिसमें छह डॉट होती हैं उसका आविष्कार किया है लुई ब्रेल। आगे आ जाता है Jacques E Brandenberger, Jacques E Brandenberger, Jacques E Brandenberger, cellophane, cellophane या सेलोफेन भी कह सकते हो, जो सेलो टेप होता है वैसा ही है ये कुछ। जैक्स ई ब्रेंडन बर्गर, अगर आप बर्गर पैक करवा के लाओगे तो पैक करने के बाद में उसके ऊपर क्या लगा दिया जाता है? सेलो टेप लगा दिया जाता है। बर्गर को थैली में पैक करने के बाद में सेलो टेप लगा दिया जाता है। Jacques E Brandenberger, Jacques E Brandenberger. आगे आ जाता है रे, Rachel Fuller Brown, Rachel Fuller Brown, इन्होंने दुनिया का पहला एंटी फंगल एंटीबायोटिक, ये बैक्टीरिया को भी मार देती है दवा, और ये फंगस अगर किसी को कवक से कोई खुजली वगैरह हो जाती है तो ये उसे भी मारने का काम करती है। निस्टेटिन, निस्टेटिन जिसको माइकोस्टेटिन नाम से बाजार में उतारते हैं, तो निस्टेटिन ये एक ऐसी दवाई है जो एंटी फंगल अर्थात कवक को भी मार देती है, और बैक्टीरिया एंटीबायोटिक ये किसको मार देती है? जीवाणु को। रेशियल फूलर ब्राउन, तो जो ब्राउन ब्राउन हो जाता है ब्रेड वो फंगस के कारण होता है, तो उसे मारने का निस्टेटिन एंटी फंगल एंटीबायोटिक। आगे आ जाता है Friedrich Wilhelm Gustav Bruhn, Friedrich Wilhelm Gustav Bruhn. अब सभी को याद है कि जो टैक्सी वाले होते हैं ये मीटर नहीं होता था तो आपसे डबल चार्ज लेते थे टैक्सी वाले। इस बात पे तुम्हें गुस्सा आता था, इस बात पे तुम्हें क्या आता था गुस्सा, और तुम एकदम गुस्से गुस्से हो जाते थे। तो इसके लिए किस चीज की खोज की? टैक्सी मीटर की खोज की। जो आपने टैक्सी कैब होती है उनमें जो मीटर लगा होता है, तो Frederick Wilhelm Gustav taxi meter की खोज की है। किसकी खोज? टैक्सी मीटर का आविष्कार। आगे आ जाता है Edwin Beard Budding, Edwin Beard Budding. Beard माने होती है जैसे मेरी दाढ़ी, तो मेरी दाढ़ी घास फूस की तरह बढ़ रही है, और अगर इसी तरह आपके आंगन में घास फूस है तो लॉन मूवर के द्वारा आप उसे कटवा देते हो, लॉन मूवर के द्वारा आप उसे कटवा देते हो। अगर आपके घर में घास फूस, तो एडविन बियर्ड, अगर घर में जैसे दाढ़ी बढ़ जाती है उसे तुम काट देते हो, इसी प्रकार लॉन मूवर, अगर तुम्हारे आंगन में घास बढ़ जाए तो उसे भी काट देते हो लॉन मूवर की तरफ से। वो लॉन में आप जो ऐसी मशीन से चलाते हो घास काटता चलता है। Edwin Beard Budding, Edwin Beard Budding आगे आ जाता है। और Robert Bunsen, Bunsen burner, stove देखा है आपने, जो मिट्टी के तेल से स्टोव चलता था, या एलपीजी का जो बर्नर होता है, इनको बंसन बर्नर कहते हैं। क्या कहते हैं? बर्नर। और रॉबर्ट बंसन, इसके नाम में भी बंसन है और उसके नाम में भी बंसन है। आगे आ जाता है बहुत इंपॉर्टेंट, दुनिया का पहला कृत्रिम धागा, सिल्क के जैसा दिखने वाला लेकिन बहुत मजबूत, नाइलॉन सिल्क के जैसा दिखने वाला लेकिन बहुत मजबूत, वालेस कैरोथर्स, वालेस कैरोथर्स ये एक वैज्ञानिक थे जो ड्यू पॉइंट नाम की कंपनी में काम करते थे। तो वालेस कैरोथर्स, अगर आपको दीवार पे चढ़ना है तो नाइलॉन की रस्सी लेनी होगी, नाइलॉन की रस्सी लेनी होगी। आगे आ जाते विंट सर्फ और बॉब काहन, इन्होंने इंटरनेट पर जो आप मैसेज आदि भेजते हो इसके लिए नियम बनाए थे, जिसको इंटरनेट प्रोटोकॉल या आईपी प्रोटोकॉल, आईपी एड्रेस। तो विंट सर्फ और बॉब कहन, विंट तो तुम ऑनलाइन सर्फिंग करते हो और तुम किसी से कुछ भी कह देते हो इंटरनेट पर, तो विंट सर्फ और बॉब कहन, विंट सर्फ और बॉब कहन। चलिए आगे आ जाते हैं साथी मेरे, विंट सर्फ और बॉब कहन। आगे आ जाते हैं डिजिटल सिग्नेचर। आजकल आप लोग देख रहे हो कि कई जगह डिजिटल सिग्नेचर आप ऑनलाइन कर देते हो, तो डिजिटल सिग्नेचर का आविष्कार करने वाले व्यक्ति थे डेविड चाउन। अब जैसे आपको चाउमीन मंगानी है तो आप ऑनलाइन कैश दे देते हो, ई कैश दे देते हो। डिजिटल सिग्नेचर ऑनलाइन से संबंधित है डेविड चाउन। क्या है वैज्ञानिक का नाम? डेविड चाउन। आगे आ जाते व्लादिमीर चिलोमी, इन्होंने दुनिया का पहला अंतरिक्ष स्टेशन सैल्यूट बनाया था, व्लादिमीर चेलेमी। अब इनके बने जितने भी चेले होते हैं वो सब इनको सैल्यूट मारते हैं, व्लादिमीर चेलेमी। तो जितने भी चेले होते हैं वो सब इनको सैल्यूट मारते हैं। तो दुनिया के पहले स्पेस स्टेशन सैल्यूट को व्लादिमीर चेलेमी। आगे आ जाते हैं जोसेफिन कोक्रेन या कोचरन। तो जो डिश वॉशर होता है, कैसा वॉशर? डिश वॉशर या कपड़े, सॉरी, बर्तन धुलने की मशीन, जो बर्तन धुलाई की मशीन होती है।
बर्तन धुलाई की मशीन जोसेफिन कोचरेन। कैसे याद करोगे? किचन में क्या होती है? कॉकरोच होती है और किचन में ही बर्तन की धुलाई, तो जोसेफिन कोचरेन याद रखिएगा। बर्तन धुलाई बहुत इंपॉर्टेंट है ये। आगे आ जाते हैं क्रिस्टोफर कॉकरेल, होवरक्राफ्ट, जो उड़ भी जाता है और पानी पे नाव की तरह चल भी लेता है। Hovercraft Christopher Cockerell, hovercraft Christopher Cockerell. आगे आ जाते हैं रिवॉल्वर, सैमुअल कॉल्ट, रिवॉल्वर के जनक Samuel Colt, Samuel Colt, revolver के आविष्कारक सैमुअल कॉल्ट, याद रखिएगा सैमुअल कॉल्ट। आगे आ जाता है mobile phone, Martin Cooper, Martin Cooper, Martin Cooper. भाई जब फोन में रिचार्ज कराने जाते हो तो पहले कूपन आता था ना, जिसकी वजह से रिचार्ज होता था। भाई फोन में कूपन के कारण ही तो रिचार्ज होता था, वहीं से याद कर लेना मार्टिन कूपर। क्या याद कर लेना? मार्टिन कूपर। आगे आ जाता है हैरी कूवर, सुपर गोंद जो चिपकने वाली, तो गोंद से जूते या किसी भी कवर को चिपकाते हो तो हैरी कवर, कवर को गोंद से चिपकाते हो, जबकि कूपन से रिचार्ज होता था तो कूपर हो जाएगा मोबाइल और super glue Harry Cooper. John Cover, John Cover, इतना याद रखिएगा, जॉन कवर टेजर गन का आविष्कारक। एक टेजर गन होती है उसका आविष्कारक। भारत में गुजरात की पुलिस के पास यह पहली टेजर गन होगी भारत में। टेजर गन ये इलेक्ट्रिक शॉक देती है। क्या देती है? Electric shock. Taser gun ये विदेशी पुलिस वालों के पास होती है, ये इलेक्ट्रिक शॉक देती है टेजर गन। आगे आ जाता है दुनिया का पहला आर्टिफिशियल रेफ्रिजरेटर का डिजाइन विलियम कुलेन। तो जो आर्टिफिशियल रेफ्रिजरेटर होते हैं, फ्रिज होते हैं, वो चीजों को ठंडा या कूल ही तो करते हैं, वो चीजों को ठंडा या कूल ही तो करते हैं। तो विलियम कुलेन, कौन? विलियम कुलेन। भाई वो चीजों को ठंडा ही तो करते हैं, तो क्या हो जाएगा? विलियम कुलेन। क्या हो जाएगा साथी मेरे? विलियम कुलेन। क्या नाम हो जाएगा? William Cullen. Artificial refrigerator, artificial refrigerator William Cullen, artificial refrigerator William Cullen. यहां पे कर दो ना ऐसे हाथ से, अरे कोई बात नहीं, ऐसे सीधा करके कर दो। आर्टिफिशियल विलियम कुलेन, जो कूल होती है चीजें, क्या होती है? कूल, आर्टिफिशियल कुलेन।
चलिए अब आप लोग उत्तर देना शुरू करोगे। क्या देना शुरू करोगे? उत्तर। कुछ क्वेश्चन से अंतिम पंद्रह मिनट में क्वेश्चंस कर लेते हैं। जैसे सबसे पहले आ जाता है पहला कृत्रिम refrigerator, artificial refrigerator, artificial refrigerator, artificial refrigerator. हालांकि जो पेटेंट मिला था वो हैरिसन को मिला था। किसको? William Harrison. लेकिन पहला डिजाइन विलियम कुलीन। वहां पर आपको बच्चा विलियम कुलीन, मेरी ट्रिक एबीसीडी ऑप्शन में फिट बैठ जाएंगी। सुपर गोंद, तो जो आप कवर पेज होता है उसको गोंद से चिपकाते हो। Harry Cooper, Harry Cooper. Mobile phone का आविष्कारक, रिवॉल्वर का आविष्कारक। मोबाइल फोन तो कूपन से रिचार्ज कराते हो तो Cooper, Martin Cooper, Martin Cooper. Mobile phone का आविष्कारक मार्टिन कूपर। रिवॉल्वर का आविष्कारक सैमुअल कोल्ट, रिवॉल्वर का आविष्कारक सैमुअल कोल्ट। बंसन बर्नर का आविष्कारक और लॉन मूवर का आविष्कारक, लॉन मूवर का आविष्कारक, लॉन मूवर का आविष्कारक। तो बंसन नाम के एक व्यक्ति ने ही बंसन बर्नर, बंसन बर्नर का आविष्कार किया था। किसने? बेंसन नाम के व्यक्ति ने ही। जबकि लॉन मूवर, इसके नाम में आपको बियर्ड मिलेगी। क्या मिलेगी? बियर्ड। बियर्ड माने दाढ़ी। इसके नाम के बीच में क्या मिलेगी? बियर्ड। जैसे लॉन मूवर घास काटने के काम आता है, ऐसे ही हमारी दाढ़ी होती है घास, वहां से याद कर सकते हो। टैक्सीमीटर का आविष्कार किसने किया था? सेलोफोन का आविष्कार किसने किया? और बताइए सेलोफोन का आविष्कार किसने किया और टैक्सीमीटर का आविष्कार किसने किया? तो टैक्सीमीटर में आ जाएगा गुस्ताव। उसके नाम के बीच में क्या था? गुस्ताव, उसे ताव आ गया। गुस्ताव ब्रुहन करके नाम था। क्या नाम था? गुस्ताव ब्रुहन, गुस्ताव बुलहुन करके उसका नाम था। गुस्ताव ब्रुहन करके उसका नाम था। गुस्ताव ब्रुहन करके नाम था। बताइए अब आ जाता है सेलोफेन। क्या जाता है? सेलोफेन।
याद होगा आपको कि ऊपर से आप कवर चिपकाते थे। क्या चिपकाते थे? ऊपर से कवर। तो Jacques E Brandenberger, Jacques E Brandenberger, जो ऊपर से बिल्कुल ट्रांसपेरेंट पन्नी सी होती है, तो ब्रेंडनबर्गर सेलोफेन कह देते हैं इसको। पहला अनुवांशिक रूप से संशोधित जीव किसने बनाया था? और क्रेस्कोग्राफ के आविष्कारक, क्रेस्कोग्राफ के आविष्कारक कौन है? क्रेस्कोग्राफ के आविष्कारक। ये सारे के सारे पीडीएफ आपको आपके एकलव्य, ये एकलव्य बैच है बच्चा, आप अब धीरे धीरे देखते रहोगे, एक एक वीक बीतता रहेगा और आप सबको सबसे आगे पाओगे खुद को। आपको सबसे ज्यादा नॉलेज ना हो तो बता देना मुझे। एकलव्य बैच की गुरु दक्षिणा, इसकी गुरु दक्षिणा आपको चार सौ निन्यानवे रुपए देनी है। पीडीएफ, क्विज, ये सारे का सारा माल आपको यहां पर मिल जाएगा। एकलव्य बैच, इसके लिए Examपुर ऑफिशियल ऐप जरूर डाउनलोड कर लें गूगल प्ले स्टोर से, और इसे आप किसी साइबर कैफे या अपने किसी और साथी से आप इसका क्या करा सकते हैं, पेमेंट करा सकते हैं। ये गुरु दक्षिणा है, ये मेहनत का मोल नहीं है, ना तुम्हारी का ना हमारी का। आपको बस ये बताना है, आपको ये सारी की सारी चीजें रिवीजन करने में मदद मिलेंगी, ये पहुंच जाएंगे। बिल्कुल सही। अब सभी को पता है कि जब इसने जेनेटिकली मॉडिफाइड जीव बनाया तो इन्होंने कोई नई चीज बो दी। क्या कर दी? कोई नई चीज बो दी। स्टेनले कोहेन, स्टेनले कोहेन और हर्बर्ट बो-, बोयर, इन्होंने क्रेस्कोग्राफ, जगदीश चंद्र बोस, ईथरनेट का आविष्कार किसने किया? ईथरनेट का आविष्कार किसने किया? और बॉल पॉइंट पेन, ईथरनेट का आविष्कार किसने किया? दो लोग थे। ईथरनेट में कितने लोग थे? ईथरनेट में दो लोग थे। ईथरनेट में दो लोग थे, बिल्कुल सही। David Boggs, David Boggs, David Boggs और रॉबर्ट मेटकाल्फ। जब इनको बार-बार याद करोगे तो याद भी हो जाएंगे। और प्रीवियस ईयर उठा के देख लेना। बॉल पॉइंट पेन, लास जलो बीरो, वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो।
आगे आ जाता है पेट्रोल चालित ऑटोमोबाइल, टेलीफोन का आविष्कार और पॉलीविनाइल क्लोराइड का आविष्कार। पॉलीविनाइल क्लोराइड का आविष्कार। तो आपको पता है कि ठेकेदार ने झूठ बोल दिया, बेईमान है ठेकेदार, बोमान, याद है ना, ठेकेदार बेईमान है। टेलीफोन अलेक्जेंडर ग्राहम बेल और पेट्रोल कार्ल बेंज नाम के व्यक्ति ने। किसने? कार्ल बेंज, बिल्कुल सही। आगे आ जाता है आपका, हो गए। अब बताइए 70 से 80% आपको यही याद हो गए, और जब रिवीजन करोगे ये सारे याद हो जाएंगे। और भाई पढ़ना तो तुम्हें पड़ेगा, ये बात तुम अच्छे होके पढ़ लो, खुशी से पढ़ लो तो भी कोई बात नहीं, दुख होके पढ़ लो तो भी कोई बात नहीं। Examपुर पे सारी क्लास आपको 90 दिन बिल्कुल जीरो से वो क्लास भी मौजूद है, आपको प्रैक्टिस करनी है वो क्लास भी मौजूद है। सुबह करंट अफेयर अप्रैल के साढ़े पंद्रह, साढ़े पांच बजे, आज मैंने पहला हफ्ता कराया है, साढ़े छह बजे रोजाना के करंट अफेयर। अगर आप जी जान से Examपुर के साथ जुड़ जाते हो तो वो कंटेंट कराते हैं जिसका पता भी नहीं है, यहीं से लोग कॉपी करके पढ़ाएंगे। स्टैटिक जी के आदि आपके पेपर का 70%, एनटीपीसी ग्रुप डी और जो दिल्ली पुलिस है एसएससी, आपके जीके का 70 से 80% स्टैटिक जीके और करंट अफेयर है। ये सब चीजें जो आपको पढ़ाई जा रही हैं। तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताना। सभी लोग इसका पीडीएफ लेने के लिए Examपुर ऑफिशियल ऐप डाउनलोड कर लीजिए और उस पर गुरु दक्षिणा आप सभी को आपका पीडीएफ मिल जाएगा। हम लोगों को थोड़ा बहुत आसानी हो जाएगी चीजें करने में। तो चलिए साथियों, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। सभी लोग ले लीजिए, 499 का है वो, तो गुरु दक्षिणा दोगे तो हम लोग भी पूरी मजबूती से कर पाएंगे। ठीक है बाबू, चलिए फिर कमेंट करके बताना क्लास कैसी लगी। ज्यादा से ज्यादा, बहुत ज्यादा कमेंट करना और रिवाइज कर लेना, मजा आ जाएगा पूरा। तुम्हें देखना एबीसीडी आते ही, किताब, वैज्ञानिक नाम, साइंटिफिक Invention, जैसे आज 50 कराइए ऐसे ही 3 दिन और कराऊंगा, 200 वैज्ञानिक नाम, 200 वैज्ञानिक आविष्कार। मजा ना आ जाए तो कह देना पेपर में, क्योंकि इस बार जिद है तुम्हारे एक एक नंबर की। अब बस तुम्हारी कितनी जिद है ये देखना है। Thank you, all the best. जय हिंद, जय भारत, जय Examपुर, कर विजय Examपुर।